जय श्री राम। आज हम जानेंगे बजरंग बाण अर्थ सहित। बजरंग बाण तो सब कोई पढ़ते हैं, लेकिन असल में बजरंग बाण का अर्थ बहुत कम लोगों को पता होता है। hanuman ji को संकट मोचन कहा जाता है। कहते हैं जब विपदा बहुत प्रबल हो जाए, हर काम में निराशा हाथ लगे, तब hanuman ji की पूजा और बजरंग बाण का पाठ करने से कष्ट भंजन hanuman ji सभी कष्टों से मुक्ति दिलाते हैं। तो आइए बजरंग बाण अर्थ सहित देखते हैं। पहला दोहा है, निश्चय प्रेम प्रतीति ते विनय करे सम्मान, तेहि के कारज सकल शुभ सिद्ध करे hanuman. यानी जो व्यक्ति पूर्ण प्रेम विश्वास के साथ विनय पूर्वक अपनी आशा रखता है, राम भक्त hanuman ji की कृपा से उसके सभी कार्य शुभदायक और सफल होते हैं। पहली चौपाई है, जय हनुमंत संत हितकारी, सुन लीजय प्रभु अरज हमारी। हे भक्त वत्सल hanuman ji, आप संतों के हितकारी हैं, कृपा पूर्वक मेरी विनती भी सुन लीजिए। जन के काज विलंब न कीजे, आतुर दौरी महासुख दीजे। हे प्रभु पवन पुत्र, आपकी दासी अति संकट में है, अब विलंब मत कीजिए और पवन गति से आकर भक्त को सुखी कीजिए। जैसे कूदी सिंधु मही पारा, सुरसा बदन पैठी विस्तारा। जिस प्रकार से आपने खेल खेल में समुद्र को पार कर लिया था और सुरसा जैसी प्रबल और छली के मुंह में प्रवेश करके वापस भी लौट आए। आगे जाई लंकनी रोका, मारे उलात गई सुरलोका। जब आप लंका पहुँचे और वहां आपको जब प्रहरी लंकनी ने रोका तो आपने एक ही प्रहार में उसे देवलोक भेज दिया। जाय विभीषण को सुख दीना, सीता निरखी परम पद लीना। राम भक्त विभीषण को जिस प्रकार आपने सुख प्रदान किया और माता सीता के कृपा पात्र बनकर वह परम पद प्राप्त किया जो अत्यंत ही दुर्लभ है। बाग उजारी सिंधु महबोरा, अति आतुर यम कातर तोरा। कौतुक कौतुक में आपने सारे बाग को ही उखाड़ कर समुद्र में डुबो दिया और बाग के रक्षकों को जिसको जैसा दंड उचित था वैसा दंड दिया। अक्षय कुमार को मारी संघारा, लूम लपेट लंक को जारा। बिना किसी श्रम के क्षण मात्र में जिस प्रकार आपने दसकंधर रावण के पुत्र अक्षय कुमार का संहार कर दिया और अपनी पूंछ से संपूर्ण लंका नगरी को जला डाला। लाह समान लंक जरी गई, जय जय धुनि सुरपुर में भई। घास फूस के छप्पर की तरह संपूर्ण लंका नगरी जल गई। आपका ऐसा कृत्य देखकर हर जगह आपकी जय जयकार हुई।
अब विलंब के ही कारण स्वामी, कृपा करहु उर अंतर्यामी। हे प्रभु, तो फिर अब मुझ दासी के कार्य में इतना विलंब क्यों? कृपा पूर्वक मेरे कष्टों का हरण करो, क्योंकि आप तो सर्वज्ञ और सबके हृदय की बात जानते हैं। जय जय लखन प्राण के दाता, आतुर होई दुख हरहु निपाता। हे दीनों के उद्धारक, आपकी कृपा से ही लक्ष्मण जी के प्राण बचे थे। जिस प्रकार आपने उनके प्राण बचाए थे, उसी प्रकार इस दीन के दुखों का निवारण भी करो। जय गिरिधर जय जय सुख सागर, सुर समूह समर्थ भटनागर। हे योद्धाओं के नायक और सब प्रकार से समर्थ, पर्वत को धारण करने वाले और सुखों के सागर, मुझ पर कृपा करो। ओम हनु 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 हनुमंत हठीले, बैरही मारू वज्र की कीले। हे हनुमंत, हे दुख भंजन, हे हठीले हनुमंत, मुझ पर कृपा करो और मेरे शत्रुओं को अपने वज्र से मारकर निस्तेज और निष्प्राण कर दो। गदा वज्र ले बैरही मारो, महाराज प्रभुदास उबारो। हे प्रभु, गदा और वज्र लेकर मेरे शत्रुओं का संहार करो और अपने इस दासी को विपत्तियों से उबार लो। ओंकार हुंकार महाप्रभु धाओ, वज्र गदा हनु विलंब न लाओ। हे प्रतिपालक, मेरी करुण पुकार सुनकर हुंकार करके मेरी विपत्तियों और शत्रुओं को निस्तेज करते हुए मेरी रक्षा हेतु आओ और शीघ्र अपने अस्त्र शस्त्र से शत्रुओं का निस्तारण कर मेरी रक्षा करो। ओम ह्रीं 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 हनुमंत कपीशा, ओम हुम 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 हनु अरि उर शीशा। हे ह्रीं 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 रूपी शक्तिशाली कपीस, आप शक्ति को अत्यंत प्रिय हो और सदा उनके साथ उनकी सेवा में रहते हो। हुम हुम हुंकार रूपी प्रभु, मेरे शत्रुओं के हृदय और मस्तक विदीर्ण कर दो। सत्य हो हरि शपथ पाए के, रामदूत धरु मारु जाय के। हे दीनानाथ, आपको श्री हरि की शपथ है, मेरी विनती को पूर्ण करो। हे रामदूत, मेरे शत्रुओं का और मेरी बाधाओं का विलीन कर दो। जय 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 हनुमंत अगाधा, दुख पावत जन के ही अपराधा। हे अगाध शक्तियों और कृपा के स्वामी, आपकी सदा ही जय हो। आपके इस दासी को किस अपराध का दंड मिल रहा है? पूजा जप तप नेम अचारा, नहीं जानत हो दास तुम्हारा। हे कृपा निधान, आपकी यह दासी पूजा की विधि, जप का नियम, तपस्या की प्रक्रिया और आचार विचार संबंधी कोई भी ज्ञान नहीं रखती। मुझ अज्ञानी दासी का उद्धार करो।
वन उपवन मग गिरि माही, तुम्हरे बल हम डरपत नाही। आपकी कृपा का ही प्रभाव है कि जो आपकी शरण में है वह कभी भी किसी भी प्रकार के भय से भयभीत नहीं होता, चाहे वह स्थल कोई जंगल हो अथवा सुंदर उपवन, चाहे घर हो अथवा कोई पर्वत। पाए परव कर जोरी मनाओ, यही अवसर अब केहि गोहराओ। हे प्रभु, मैं आपके चरणों में पड़ी हुई हूँ, हाथ जोड़कर आपको मना रही हूँ। और इस ब्रह्मांड में भला कौन है जिससे अपनी विपत्तियों का हाल कहूँ और रक्षा की गुहार लगाऊं। जय अंजनी कुमार बलवंता, शंकर सुवन वीर हनुमंता। हे अंजनी पुत्र, हे अतुलित बल के स्वामी, हे शिव के अंश, वीरों के वीर hanuman ji, मेरी रक्षा करो। बदन कराल काल कुल घालक, राम सहाय सदा प्रतिपालक। हे प्रभु, आपका शरीर अति विशाल है और आप साक्षात काल का भी नाश करने में समर्थ हैं। हे राम भक्त, राम के प्रिय, आप सदा ही दीनों का पालन करने वाले हैं। भूत प्रेत पिशाच निशाचर, अग्नि पैताल काल मारी मर, चाहे वह भूत हो अथवा प्रेत हो, भले ही वह पिशाच या निशाचर हो या बेताल हो या फिर अन्य कोई भी हो, इन्हें मारु तो ही शपथ राम की, राखुनाथ मर्याद नाम की। हे प्रभु, आपको आपके इष्ट भगवान राम की सौगंध है, अविलंब ही इन सब का संहार कर दो और भक्त प्रतिपालक और राम भक्त नाम की मर्यादा की आन रख लो। जनक सुता हरिदास कहाओ, ताकि शपथ विलंब न लाओ। हे जानकी और जानकी वल्लभ के परम प्रिय, आप उनके ही दास कहाते हो ना, अब आपको उनकी ही सौगंध है, इस दासी की विपत्ति निवारण में विलंब मत कीजिए। जय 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 धुनि होत आकाशा, सुमिरत होत दुसह दुखनासा। आपकी जय जयकार की ध्वनि सदा ही आकाश में होती रहती है और आपका सुमिरन करते ही दारुण दुखों का भी नाश हो जाता है। चरण शरण कर जोरी मनाओ, यही अवसर के ही गोहराओ। हे रामदूत, अब मैं आपके चरणों की शरण में हूँ और हाथ जोड़कर आपको मना रही हूँ। ऐसे विपत्ति के अवसर पर आपके अतिरिक्त किससे अपना दुख बखान करूँ। उठ उठ चलु तो ही राम दुहाई, पाए परों कर जोरी मनाई। हे करुणा निधान, अब उठो और आपको भगवान राम की सौगंध है, मैं आपसे हाथ जोड़कर और आपके चरणों में गिरकर अपनी विपत्ति नाश करने की प्रार्थना कर रही हूँ।
ओम चम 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 चपल चलंता, ओम हनु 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 हनुमंता। हे चम वर्ण रूपी तीव्राति तीव्र वेग यानी वायु वेगी से चलने वाले हे हनुमंत लला, मेरी विपत्तियों का नाश करो। ओम हम हम हाँक देत कपि चंचल, ओम शम शम सहमी पराने खलदल। हे हम वर्ण रूपी आपकी हाँक यानी हुंकार से ही समस्त दुष्ट जन ऐसे निस्तेज हो जाते हैं जैसे सूर्योदय के समय अंधकार सहम जाता है। अपने जन को तुरंत उबारो, सुमिरत होत आनंद हमारो। हे प्रभु, आप ऐसे आनंद के सागर हैं कि आपका सुमिरण करते ही दास जन आनंदित हो उठते हैं। अब अपने दासी को विपत्तियों से शीघ्र ही उबार लो। यह बजरंग बाण जेहि मारे, ताहि कहो फिर कौन उबारे। यह बजरंग बाण यदि किसी को मार दिया जाए तो फिर भला इस अखिल ब्रह्मांड में उबारने वाला कौन है। पाठ करे बजरंग बाण की, हनुमत रक्षा करे प्राण की। जो भी पूर्ण श्रद्धा युक्त होकर नियमित रूप से इस बजरंग बाण का पाठ करता है, श्री हनुमंत लला स्वयं उसके प्राणों की रक्षा में तत्पर रहते हैं। यह बजरंग बाण जो जापे ते ते भूत प्रेत सब कापे। जो भी व्यक्ति नियमित इस बजरंग बाण का जप करता है उससे भूत प्रेतादि कोसों दूर रहते हैं। धूप दे अरु जपे हमेशा, ताके तन नहीं रहे कलेसा। जो भी व्यक्ति धूप दीप देकर श्रद्धापूर्वक पूर्ण समर्पण से बजरंग बाण का पाठ करता है, उसके शरीर पर कभी कोई व्याधि क्लेश नहीं रहता। उर प्रतीति दृढ़ शरण हवे, पाठ करे धरि ध्यान, बाधा सब हर करे सब काज सफल hanuman. यानी प्रेम पूर्वक और विश्वास पूर्वक जो कपिवर श्री hanuman ji का स्मरण करता है और सदा उनका ध्यान अपने हृदय में करता है, उसके सभी प्रकार के कार्य hanuman ji की कृपा से सिद्ध होते हैं। जय श्री राम।